आज की हमारी रेसिपी है sabudana vada. साबूदाना तो वड़ा हमेशा बनाया जाता ही है, लेकिन आज मैं आपको ऐसे बताने वाली हूँ जिसे फ्राई करते वक्त आपका वड़ा जो है ऑयल में बिल्कुल भी नहीं फटेगा और एकदम बाहर से क्रिस्पी और अंदर से एकदम ऐसे स्पॉन्जी सॉफ्ट ऐसे बनेगा। खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, एक बार ज़रूर बना के देखिए। ये शेप भी बहुत अच्छा लगता है, मुझे तो बहुत पसंद है। फास्ट के टाइम में ये sabudana खा, वड़ा खाने में बहुत ही मज़ा आता है। तो देखिए एकदम क्रिस्पी हमारे ये साबूदाना वड़े बने हैं और एकदम अंदर से ना सॉफ्ट ऐसे जालीदार बने हैं। तो ये देख सकते हैं। और यहाँ पे हम एकदम परफेक्ट रेसिपी देखने वाले हैं जिससे ये हमारे साबूदाने वड़े तेल में बिल्कुल भी नहीं फूटेंगे। तो सबसे पहले लेते हैं साबूदाना। तो साबूदाना कौन सा लेना है? तो साबूदाना हमें जो मिडल वाला आता है ना, एक तो एक से बड़ा आता है और इससे छोटा, तो यहाँ बीच में मिडल वाला होता है, तो वो साइज़ का हमें साबूदाना लेना है। तो यहाँ पे मैंने एक cup भर के साबूदाना लिया है और इसे डालेंगे एक बड़े से बर्तन में और एक cup में लेने वाली हूँ। टोटल मैंने यहाँ पे दो cup साबूदाना लिया है। अभी साबूदाने को अच्छी तरह से धो लेते हैं ताकि उनमें जो स्टार्च ऊपर रहता है ना वो निकल जाए। तो यहाँ पे साबूदाना को देखिए धो लिया। अभी इसमें पानी कितना डालना है वो सबसे मेन है। तो सबसे पहले साबूदाने को अच्छी तरह से पानी में डूबने तक भिगोना है। तो ये देखिए साबूदाना हमारा पानी तक अच्छे से डूब गया है। अभी इसके ऊपर कितना रखना है, तो ये देखिए अच्छे से मिक्स कर लीजिए, लेवल कर लीजिए। फिर ना आधा इंच इतना ही हमें पानी डालना है, ज़्यादा नहीं। आधा इंच में ये साबूदाना अच्छी तरह से भीग जाते हैं जैसे हमें ज़रूरत है। अगर ज़्यादा पानी डाला ना तो वो चिपचिपे जैसे हो जाएंगे। तो ये परफेक्ट पानी का मेजरमेंट है। अभी इसे ढक के हमें कम से कम पाँच छः छः घंटे के लिए रखना है, या फिर सुबह बनाना है तो रात भर भी रख सकते हैं। तो ये देखिए इसे मैं पाँच छः घंटे के लिए साइड में रख देती हूँ। बाद में देखते हैं साबूदाना हमारा कैसे भीगा। तो देखिए पाँच घंटे हो चुके हैं। साबूदाना देखिए हमारा एकदम बराबर अच्छी तरह से भीग चुका है, बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं है और एकदम परफेक्ट हमारा सॉफ्ट हो रहा है साबूदाना। इतना ही हमें इसे भिगोना होता है। तो क्या होगा, हमारा जो साबूदाने वड़े एकदम क्रिस्पी बनेंगे। तो अभी ये बर्तन छोटा है तो इसे मैं बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। तो ये देखिए साबूदाने को मैंने बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिया। अभी दो cup साबूदाने के लिए यहाँ पे मैंने दो बड़े साइज़ के उबले हुए आलू लिए हैं। अगर आपके पास छोटे साइज़ के आलू है तो आप चार ले सकते हैं। अभी ये आलूओं को डालेंगे साबूदाने में और इसे हाथों से ही रफली तोड़ना है क्योंकि हमें इसे मैश करना है, तो इजीली वो आसानी से मैश हो जाएंगे। तो ये देखिए अच्छी तरह से हमें इसे स्मैश करना है।
ये परफेक्ट मेजरमेंट है, इससे आपके जो साबूदाने वड़े हैं एकदम परफेक्ट बनेंगे। अगर ज़्यादा आलू भी डालेंगे ना तो साबूदाने वड़े क्रिस्पी नहीं बनते, एकदम सॉगी जैसे हो जाते हैं। तो इसके लिए ये दो ही आलू बस हो जाते हैं। तो अच्छी तरह से कर लेते हैं मिक्स। ये देखिए मसल मसल के हमें ना साबूदाने को अच्छे से मिक्स करना है, क्योंकि अगर ज़्यादा मात्रा में इसमें दाने रहे साबूदाने के तो वो तेल में फटने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो इसलिए ना अच्छे से मसल मसल के हमें इसे गूंदना है, आटे की तरह बनाना, अच्छे से मिक्स करना है हमें इसे। अगर मेरी दिखाई हुई रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो चैनल को लाइक्स, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। साथ ही में बेल आइकन पे भी प्रेस कीजिए ताकि मेरी नई रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। तो ये देखिए हमारा जो है साबूदाना और आलू का मिश्रण अच्छे से डो की तरह बन रहा है। इतना हमें इससे गूंदना होता है। तो अभी इस क्या करेंगे, इसमें डालेंगे भुने हुए मूंगफली का क्रश। मूंगफली को भून के थोड़ा सा मैंने मिक्सर में थोड़ा सा जैसे दरदरा इसे कूट लिया है और इसमें थोड़ा सा डालेंगे तीखापन के लिए हरी मिर्च। तो यहाँ पे ना दो हरी मिर्च को मैंने एकदम बारीक बारीक कट कर लिया है। तो इन सभी चीज़ों को ना अच्छे से आ, जो साबूदाने को गूंदने के बाद ही डालिए। और एक चम्मच यहाँ पे मैं जीरा डाल रही हूँ। अगर आप फास्ट में जीरा नहीं खाते तो ना डालें। तो यहाँ पे मैं स्वाद के अनुसार जो फास्ट का नमक आता है वो डाल रही हूँ। अगर आप snacks के लिए ये बड़े बना रहे हैं तो रेगुलर आपका जो नमक होता है वो भी डाल सकते हैं। तो अच्छी तरह से वापस से कर लेते हैं मिक्स। कि हमें जो हरी मिर्च वगैरह बाद में डाली मैंने, क्योंकि जो आटा गूंथते हैं तभी जो अगर हरी मिर्च पहले से ही डाल दी ना तो हाथों में ज़्यादा जलन होगी। तो इसके लिए अच्छे से गूंद लीजिए, फिर आराम से इसमें हरी मिर्च वगैरह डाल के मिक्स कर लीजिए। और जो मूंगफली का क्रश है वो भी ज़्यादा मत डालिए, थोड़ा सा ही डालिए। अभी हाथों में तेल लगा के मैंने इसमें से थोड़ा थोड़ा सा डो ले लिया है और इसे हमें अच्छे से गोल करना है एकदम इवन जैसे। तो ये देखिए अच्छे से गोल होने के बाद इसे हमें टिक्की जैसे शेप देना है और थोड़ा सा हल्का सा दबाइए और ज़्यादा मोटे मत रखिए। और उंगली के सहायता से हमें इसमें छेद बनाना है, जैसे मेदू वड़े के लिए बनाते ना वैसे ही। इससे पहले भी मैंने मेदू वड़े की रेसिपी आपके साथ शेयर की, वो भी आप देख सकते हैं। तो ये देखिए इतनी आसानी से ये वड़े बनते हैं और दिखने में भी बहुत सुंदर लगते हैं। अभी आप ना इसे बना के फ्रिज में भी स्टोर करके रख सकते हैं। ऐसे वड़े बनाइए और एयर टाइट डिब्बे में भर के फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं दो तीन दिन के लिए, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। और जब फ्राई करना हो तभी फ्राई कर सकते हैं तुरंत।
तो ये देखिए एकदम ये कहीं पे क्रैक वगैरह बिल्कुल भी नहीं जा रहा है, यानी हमारा जो है एकदम डो है परफेक्ट बना है। तो इस तरह से देखिए बीच में छेद करके हम ये साबूदाने के वड़े सभी बना लेते हैं। कितने सुंदर लग रहे हैं, जितने सुंदर लगते हैं ना उतने ही खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं ये वड़े। तो इस तरह से मैंने सभी साबूदाने के वड़े जो है बना लिए हैं। अभी गैस की तरफ मैं <coughs> गैस पे मैंने तेल गरम करने रखा है। अभी इसमें से मैं थोड़े से वड़े जो है साइड में टाइट डब्बे में भर के रखूँगी, तभी बाद में खाने का मन हो तभी खा सकते हैं तुरंत फ्राई करके। तो तेल को भी अच्छे से गर्म होना चाहिए। तेल देखिए हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है, तभी इसमें ये एक एक वड़े डालेंगे। और थोड़ा थोड़ा ना बीच में गैप कर रखिए, क्योंकि जब ये वड़े फ्राई होते हैं ना तो बीच में ये फूलते हैं, फिर ना ये एक दूसरे को चिपक सकते हैं। तो इसके लिए थोड़ा थोड़ा अंतर रखिए और इसे कढ़ाई में फ्राई करने रखिए। तो इस तरह से देखिए बहुत ही सुंदर लगते हैं ना ये वड़े दिखने में, उतने ही खाने में टेस्टी लगते हैं। इससे पहले भी मेरे चैनल पर बहुत सारे snacks की रेसिपी है, वो भी आप देख सकते हैं। अगर रेसिपी अच्छी लगती है तो अपने फ्रेंड सर्कल में भी ज़रूर शेयर कीजिए, ताकि वो भी ऐसी अच्छी अच्छी रेसिपी का आनंद ले सके। और इसे ना हमें दोनों तरफ से अलट पलट के सुनहरा कलर आने तक फ्राई करना है। ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करना है। अगर ज़्यादा डार्क ब्राउन करेंगे ना तो इसमें जो peanut वगैरह डालते हैं हम लोग, मूंगफली का क्रश वगैरह, तो वो ना थोड़ा कड़वे जैसे लगते हैं। इसके लिए ज़्यादा ब्राउन कलर नहीं करना है, थोड़ा सुनहरा कलर आने तक मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे ना तो अंदर तक अच्छे से फ्राई होते हैं। अभी यहाँ पे ना मूंगफली का इस्तेमाल ज़्यादा नहीं कर किया है मैंने, आधा कटोरी जितना ही डाला है, क्योंकि ना देखिए अभी जैसे वड़े हमारे एकदम दिखने में बहुत सुंदर लग रहे हैं, अगर मूंगफली ज़्यादा डाली ना तो वो एकदम ब्लैकिश जैसे हो जाते हैं, इसके लिए ज़्यादा इस्तेमाल नहीं है। तो ये वड़े हमारे हो गए फ्राई, कितने सुंदर लग रहे। तो जल्दी से बनाइए और अपनी फैमिली के साथ इंजॉय कीजिए। गर्मा गर्म किसी नारियल की चटनी के साथ अगर फास्ट के लिए खा रहे हैं या, या snacks के लिए खा रहे हैं तो किस सॉस के साथ, चटनी के साथ, शेजवान चटनी के साथ भी बहुत टेस्टी लगते हैं ये वड़े। एकदम मस्त से ऐसे फूले फूले हमारे ये वड़े बने हैं और देख सकते हैं बिल्कुल भी ऑयली नहीं बने हैं और एकदम क्रिस्पी हमारे ये वड़े बने हैं और इतने टेस्टी लग रहे हैं ना कि यकीन नहीं करेंगे कि ये इतनी आसानी से ये वड़े बनाए जा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगते हैं, ये एक बार ज़रूर आप बना के देखिए, कोई भी आसानी से बना सकता है ये वड़े।